हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में डिसकस करेंगे SSE CGL 2017 टीर 1 का एक पेपर और यह सेट 12 है इसके पहले के सेट भी अवेलेबिल है तो वो भी आप इस कोर्स के अंतरगत जरूर देखिए और इससे आपको एक था 9-8-2017 को आफ्टरनून शिफ्ट में यहां पर आप पूरा डिटेल देख सकते हैं और इस कोश्चन को हम करेंगे तो चलिए डिसकस करते हैं देखे यह स्पार्टियर का एक कोश्चन है इनिस्पाइट अप डॉक्टर सिस्टर्न वोर्निंग इनिस्पाइट ऑफ कार्थ होता है इस चीज के वाबजूद ठीक है ऐसा करने के वाबजूद डॉक्टर्स इस्टर्न वोर्निंग डॉक्टर की इस्टर्न वोर्निंग मतलब उन्होंने एक चिताबनी दी पेशेंट को लेतिका को ठीक है इनिस्पाइट ऑफ डॉक्टर्स इस्टर्न वोर्निंग लेति इसमें यहां पर इसका आंसर होगा, इस्टिक्ट वोर्निंग, ठीक है, डॉक्टर की इस्टिक्ट वोर्निंग के वाबजूद, लटिका ने सुगर यानि शक्कर, उसको मिल्क में लेना जारी रखा, यह इसका अर्थ है, और कंटिन्यूट के बाद हम आई इंजी फर्म लगा सकते हैं, और कंटिन्यूट की वाबजूद, यह इसमें सही है, ठीक है, डॉक्टर की वार्लिंग थी, तु डॉक्टर कहना यहां पर सही है, इस्पाइट और इसके वाबजूद, तो यह भी सही है, तो इसमें सुगर के स्थान पर सुगर का प्रयोग हम करेंगे, और C इसम सही answer आपका होगा uncountable nouns में हम normally s नहीं लगाते चलिए आगे देखते है myself और रोशनी देखे यह जो myself होता है इसको हम reflexive या emphasizing pronoun की तरह यूज करते हैं इसको हम subject में यूज नहीं करते हैं ठीक है तो यहाँ पर actually myself को हम बोलेंगे I और I जो है यह रोशनी के बाद आएगा क्योंक pronoun में एक rule होता है two, three और one ठीक है सबसे पहले आएगा second person उसके बाद आएगा third person उसके बाद आएगा first person तो इसमें second person तो है नहीं इसमें के बाद third person है और first person है रोशनी जो है वो third person है you जो होता है वो second person होता है ठीक है I और we जो होता है first person होता है तो इसमें three और one यानि three पहल आएगा और first person नहीं आई इसमें बाद में आएगा तो इसका जो सही expression होगा वो होगा रोश्नी एन आई ठीक है तो यहां पर चुकि आपको spotting करद निकालना है इसलिए इसमें आपका answer होगा ए आगे देखते हैं यह फिलर के question है the rain stopped the concert had to be suspended ठीक है तो होगा तक तक पर एक स्पेंट करना था तो किसमें तरश्च स्पेंट करना पड़ा तो चुकि इसमें time related condition है तो time related की जब तक rain hay हो रही थी तक कॉंसर्ट को स्पेंट करना जरूरी था तो चुकि time related है तो इसमें until जो होगा वह सही समें the answer होगा आंटलेस से भी सेंटेंस बन जाएगा लेगेहां लेश यो होता है गनलेस पीछ इंडेटेद कंडिशन होती है अंटिल टाइम रिलेटेड कंडिशन होती है ठीक ईंटिल मतलब अप टू धूर्ट टाइम देखे इसमयं टाइम आ रहा है तो इसलिए अंटिल टाइम condition है तो until कहना यहां पर सही होगा, until the rain stopped the concert had to be suspended जब तक train जब तक rain नहीं रुक रही थी या नहीं रुकी थी past की बात हो रही यह तब तक concert को cancel या suspend करना पड़ा तो until इसमें सही answer आपका होगा, आगे दिखते हैं the elephant stampeded stampede क्या होता है, stampede जैसे भगदर कहीं पर मच जाती है जैसे प्लैटफॉर्म है या कोई भी ऐसा प्लेज है जो बहुत जदा क्राउडेड है ठीक है तो वहाँ पर जैसे काफी सारे लोग जब होते हैं और किसी चीज के लिए वहाँ पर मारा मारी होती है और भाग दोड़ करते हैं लोग तो उसको हम होगा इस टीट का डैमेज होगा टोर आफ का मतला होता है फाड़ना किसी चीज को कागच को फाड़ना कपड़े को फाड़ना उसको हम बोलते हैं तो डैमेज के लिए हम बोलते हैं टीर डाउन या टोर डाउन तो टोर डाउन यहाँ पर आपका सही आंसर होगा फोर यानि लगा रहता है, उसको हम बोलते है, इसक िसका स्कटल और ब्रीजियर भी कंटेनर ही होता है, तो ब्रीजियर यहां पर सही आंसर होगा, सॉलीटरी मतलब अकेला, सुपरफीसील दना उपर से, सूधिंग मतलब शांत करने वाला तो ब्रेजियर जो होगा इसमें सही आंसर आपका होगा इसका टल के बाद है लोकेशस लोकेशस यह तो बहुत सिंपल वर्ड है काफी बार एक्जाम में पूछा गया है लोकेशस का रता है टॉकेटिब जो बहुत ज़्यदा बातूनी और बात करने वाला होता है उसका हम बोलते हैं टॉकेटिब फूलिशनेस मतलब मूर्खता ग्र ऑफसकेट को आप याद कर सकते हैं ऑप्सक्यूर से ऑप्सक्यूर का मतलब होता है अनकिलियर ठीक है तो अनकिलियर का एंटोनेम क्या होगा क्लैरीफाय है हेज कोहरा होता है फॉग या कोहरा पजल यानि परप्लेक्स इंवलप किसी चीज़ को ढखना तो क्लैरीफाय ऑफ ट्रायम्फ का मतलब जीत की खुशी जो होती है उसका हम बोलते ट्रायम्फ तो इसका जो सही एंटोनेम होगा दुख यानि सौरो ठीक है डिस्देन यानि नफरत इलेशन मतलब बहुत ज़्यदा खुशी इस्टैबलेश मतलब किसी चीज़ को स्थापित करना तो सौरो जो हम मानते हैं एक बहुती डर्पोक सा एक एनिमल ठीक है चिकन की तुल्ला हम शेर से नहीं कर सकते हैं शेर को हम मानते हैं एक बहाद्दूर एनिमल ठीक है तो कौवर्ड यहां पर कहना इसका सही होगा चिकन हाथेट मतलब कौवर्ड या डर्पोक शौर्ट टेमपर जिसको जल्दी गुस्सा आता है शॉर्ट टेंपर कंपोज्ट मतलब सांथ बोल्ड मतलब बहाद्दो तो चिकेन हाथ एट का होगा कौवर्ड बहुत इंपर्टेंट डे होता है यानि सिग्निफिकेंट डे ठीक है ये इसका आंसर हो जाएगा रेड लेटर डे ये रियल कोश्चन्स हैं प्री के 982,017 को ये पेपर हुआ है तो मोस्त रीसेंट पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है और सेम इसी तरीके के कोश्चन आप 2018 का जो CGL होगा उसमें आपको देखने को मिलेंगे सेंटेंस इंपर्फमेंट का एक कोश्चन है और जो पर ब्रेकेट में दिया है इसको आपको इंपरूब करना है इस gratis को और ये जो ब्रेकेट वाला पात है ये जो पात है इसको आपको इंपरूब करना है he jumped of the train while it had been raining मतलब उसने train से jump लगा दी किस समय जिस समय train चल रही थी दोड रही थी तो head bean का मतलब होगा कि काम चलता रहा था काम कुछ समय तक चलता रहा था उस particular movement पर काम चलता रहा था तो काम चलता रहा था यह कहना senseless होगा उसने train से jump जंप लगाई जिस आपको तो यहां पर C आपका सही इसमें आंसर आपका होगा I didn't see him since we met two years ago यह structure में कई बार समझा चुका हूँ since जिसमें आता है तो since के बाद हम यहां पर लगाते हैं V2 यहां पर हम लगाते हैं work की second form और since से पहले हम लगाते हैं perfect tense ठीक है तो यहां पर हम बोलेंगे I haven't seen him since we met two years ago मतलब दो साल पहले जब मैं उससे बिला था उस समय से लेके अब तक मैंने उसको नहीं देखा है तो इसमें आपका सही आंसर होगा I haven't seen since से पहले यहां पर perfect tense और since के बाद यहां पर past simple tense यह बहुत common और बहुत important structure है और काफी बार यह repeat हुआ है तो इस structure को आप अच्छे तरीके से समझीए इसमें आंसर होगा आपका B यह है आपके one word substitution one who is new to a profession एक ऐसा व्यक्ती जो किसी भी profession में नया है उसको हम क्या बोलेंगे उसको हम बोलेंगे टाइरो जदा experience है ठीक है तो टाइरो यहाँ पर सही answer होगा पन एक्चुली यह English literature में होता है पन का आर्थ होता है एक जैसे word होता है उसके कई meaning निकलते हैं जिसको हम double meaning भी बोलते हैं ठीक है तो उसको हम पन बोलते हैं nuances nuances मतलब छोटी-छोटी जो बारी किया होती है किसी भी चीज को चीज की उसको हम बोलते हैं nuances वंडल मतलब एक जो एंटी-शोशल elements होते हैं जो गुंडे टैप के विक्ती होते हैं उसको हम बोलते हैं वंडल तो टाइरो या novice यहाँ पर सही answer होगा ठीक है उसको हम बोलते हैं extempore extempore यह बहुत common word है जैसे schools और colleges पर जो competitions होते हैं वहाँ पर बिना तैयारी कि आपको बोलना होता है किसी भी particular topic पर topic आपको on the spot दिया जाता है और उस पर आपको बिना किसी preparation कि on the spot बोलना पड़ता है तो उसको हम बोलते हैं extempore अपने आप से ही उसमें वो बातें करता है उसको हम बोलते हैं solilo cube ठीक है arbitrary जो आपकी कबर पर जो आपकी कबर होती है उस पर जो notice लखा रहता है यूफेमिजम एक खुशी जाहिर करने के लिए एक word है तो extempore यहाँ पर इसका सही answer होगा find the incorrectly spelled word incorrectly spelled word देखिए काफी important word है ऐसे सारे word जिसमें a, i, e आता है जिसमें i और e है इसमें i और e है यह सारे word काफी important रहते हैं spelling के हिसाब से जिसमें i और e आता है या जो double letter वाले word होते हैं जिसमें double ls में आ रहा है millionaire की spelling सही है omission की सही है foreign की सही है proprietary में इसमें a लगाते हैं हम proprietary बोलते हैं इसको ठीक है तो इसमें आपका answer होगा d, proprietary ownership होता है proprietary find the incorrectly spelled word इसमें हम देखते हैं accentuate यानि emphasize करना यह सही है abnormality यह सही है appeasement यानि शान्त करना यह सही है a, c, q, u, a, i a, i, n, t, a, n, c, e होता है ठीक है तो acquaintance गलत है यहाँ पर तो a इसमें आपका answer होगा यहाँ पर यह एक पैरा जंबल का question है और पैरा जंबल के question में इसमें first दिया है और six दिया है first और six इसमें दिया है बाकी को आपका range करना है राणी पद्बिनी वजे राज़पूत क्यूई अब यहाँ पर allow a, allow a, d-deen खिल जी, खिल जी देखे यहाँ पर पहले allow a, d-en खिल जी दिया है उसके वाद खिल जी दिया है उसके बाद खिल जी तो कई सारे हो सकते है यैनि खिल जी एक common noun की तरह भी यूज हो सकता है खिल जी एक common noun की तरह भी यूज हो सकता है तो किसी पेला ग्राफ में हम proper noun को पहले लेते हैं common noun को बाद में लेते हैं तो अलाउद्दीन खिल जी यहां पर proper noun है खिल जी यहां पर common noun है तो खिल जी और ये खिल जी इनको हम बाद में लेंगे, पहले हम अलाउद्दीन खिल जी को लेंगे रानी पदमिनी वोज राजपूत क्यूई अलाउद्दीन खिल जी इन्वेड़ इंडिया एंड रीच दा गेट्स अफ चितोर दा कैपिटल सिटी अफ दा राजपूत अलावदीन खिलजी ने इंडिया पर आकमर किया और रीच दा गेट्स ओफ चित्तोर चित्तोर के गेट्स पर पहुँच गया जो की राजपूत की कैपिटल सिटी थी ठीक है तो यहाँ पर यह सेंटेंस बोला सही होगा क्योंकि यहाँ पर हम इंट्रूड्यूस कर रहे है अलावदीन खिलजी का जो अटैक्स है उसको इंट्रूड्यूस कर रहे है और यहाँ पर अलावदीन खिलजी प्रॉपर नावन है इसलिए इसको हम पहले लेंगे इसको कॉमन नावन को हम पहले नहीं ले सकते ठीक है? तो ये एक basic rule है और एक basic rule ये भी है कि noun को हम पहले लेते हैं, pronoun को हम बाद में लेते हैं कोई भी paragraph बट से सुरू नहीं हो सकता क्योंकि बट एक conjunction है तो ये कुछ basic parameters हैं, ये कुछ basic guidelines हैं तो अलावदिन खिल जी को हम पहले ले लेंगे उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं? उसके बाद हम उसने invade क्यों किया? ये हमें बोलना पड़ेगा तो बट तो नहीं लगेगा ठीक है? देखिए खिल जी attacked चित्तोर again इसके पहले एक sentence चाहिए यानि ये sentence नहीं आएगा, ये sentence बाद में आएगा, इससे पहले एक sentence चाहिए बट वाला जो पार्ट है, ये यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि बट कंजेक्शन होता है यहाँ पर आप ये लगा सकते हैं खिल जी desired, देखिए खिल जी ने attack किया अलाओ दिन खिल जी invaded इंडिया और रीज दा गेट अप चितोड, उसने इंडिया पर टेक किया और चितोड वो क्यों गया ठीक है, उसका reason बताना पड़ेगा, तो उसका reason यहाँ पर बताया गया है कि खिल जी desired to capture चितोड and its beautiful cune रानी पडबिनी, क्योंकि वो चितोड को जीतना चाता था और रानी पडबिनी को वो capture करना चाता था तो इसके बाद हम इसको लगा सकते हैं, second को ठीक है, खिल जी desired to capture चितोड and its beautiful cune रानी पडबिनी इसके बाद हम बोल सकते हैं, but the Rajput under रानी पडबिनी fought like tiger, खिल जी ने attack तो किया चितोड पर, लेकिन उसके जो रानी पडबिनी के जो tigers थे, जो fighters थे, ठीक है, उन्होंने अच्छे तरीके से लड़ाई करी तो यहाँ पर यह हो जाएगा third, ठीक है, और उसके बाद खिल जी ने दुआरा अक्रमन किया तो यह हो जाएगा fourth, ठीक है, तो इस तरीके से इसका combination आपका बन जाएगा, आपका जो combination बनेगा वो क्या बनेगा P, S, Q, R, प, S, Q, R आपका सही combination इसमें बन जाएगा, तो इस तरीके से यह actually logic का test होता है पैरा जंबल actually logic का test होता है, कि किस action के बाद कौन सा action आएगा आएगा, noun में भी proper noun पहले आएगा, ठीक है, उसके बाद फिर pronouns आएगे, but या किसी भी conjunction से sentence शुरू नहीं होगा, but या कोई भी phrase हो, उससे sentence शुरू नहीं होगा, normally noun से सुरू होता है sentence, जैसे इसमें भी sentence देखिए noun से शुरू हो रहा है, रानी, पद्बिनी से शुरू हो रहा है, तो ये कुछ basic guideline आप याद रखेंगे, तो आप आराम से इन sentences को, इन पैरा जंबल्स को आप कर सकते हैं, अब यहाँ पर एक दूसरा पैरा जंबल्स है, तो इसको हम देखते हैं, देखिए, for one एक phrase है, phrase से sentence स्टार्ट नहीं होता, phrase से paragraph स्टार्ट नहीं होता, ठीक है, तो यहाँ से sentence स्टार्ट नहीं हो सकता, क्योंकि for one का होता है, for one का मतलब है कि firstly, जैसे हम बोलते हैं, firstly, secondly, thirdly, जैसे हमने कोई statement बोला, और उसके बाद example हम देते हैं कि firstly, secondly, thirdly तो for one में हम कुसी चीज का example हम यहाँ पर दे रहे हैं किसी चीज का reason बता रहे हैं तो यह एक phrase है यहाँ से paragraph start नहीं हो सकता this एक pronoun है ठीक है pronoun से paragraph start नहीं हो सकता यह this किस चीज के बारे में हैं वो noun पहले आएगी तो यह sentence हमने eliminate कर दिये कि यहाँ से sentence शुरू नहीं हो सकता अब देखिए the trade refers to it यहाँ पर भी eight आ गया, eight एक pronoun है तो यहाँ से sentence शुरू नहीं हो सकता ठीक है, तो sentence start होगा यहाँ से यानि आर जो बनेगा आपका first sentence बनेगा अब हम इसको पढ़ते हैं और इसके बाद फिर बाकी के sentences को हम इससे link करेंगे दिस्पाइट बींग दा डॉमिनेंट पार्टनर इन दे रिलेशन शेप देखिए इसमें एक noun आई है outsourcers यानि यह एक subject है, यह एक doer है और paragraph हमेशा doer या subject से start होता है तो indirectly इसमें एक subject यहाँ पर आया है outsourcer outsourcer का मतलब है, जिसे आप business man है और अपने किसी काम को, आपके पास बहुत सारा काम है तो अपने उस काम को आप दूसरे लोगों को दे देते हैं outsource कर देते हैं अपने उस काम को ठीक है, और वो लोग उस काम को आपको करके देते हैं और इससे आपका समय आपका बचता है और आपका जो tension है वो बचता है तो यहाँ पर है outsourcer की बात हो रही है despite being the dominant partner in relationship the outsourcer doesn't always have all the advantage outsourcer को हमेशा सारे advantage नहीं होते ठीक है, अब इसके बाद यहाँ reason बताया है for one, के सबसे पहले एक यह reason है for one, very few entrepreneurs are willing to take on a new outsource क्योंकि काफी सारे जो entrepreneurs होते हैं वो new outsource से जोड़ना नहीं चाहते हैं यह इसमें बताया है तो आर के बाद यहाँ पर P आ जाएगा और P के बाद यह वाला sentence नहीं आ सकता है इससे पहले यही sentence आएगा क्योंकि यहाँ पर this बोला है कि this invariably acts यानि this का मतलब है कि यह pronoun है और यह pronoun जो है इस चीज के लिए आ रहा है यानि यह हो जाएगा third और यह हो जाएगा four तो आपका जो PQRS combination बनेगा वो क्या बनेगा R, P, S, Q R, P, S, Q आपका combination बनेगा तो इसमें answer होगा आपका D इस तरीके से इन questions को आपको करना होता है PQRS के questions को यह पूरी तरीके से एक logic का test है और logically आपको apply करना आता है सारी चीजों को तो अच्छे तरीके से इन questions को आप 100% accuracy के साथ कर सकते हैं उसके बाद एक यह section रहता है इन में भी आप 100% score कर सकते हैं यह कुछ भी इसमें difficult नहीं है देखे यहां से देखिए यदि sentence active voice में है तो आपको passive voice में change करना है पैसे voice में है तो active voice में change करना है ठीके तो सबसे पहले आपको यह इनिश्य करना है कि sentence किस voice में दिया हुआ है एक्टि वोइस में दिया है या passive voice में दिया है ठीके अब देखे somebody told me somebody यानि यह subject है यह verb है यह object है तो यह किस में हुआ यह यह जो part हुआ यह active voice में हुआ somebody told me that there had been a robbery in the jewelry exhibition किसी ना मुझे बताया है कि jewelry की दुकान में jewelry exhibition में robbery हो गई दकैती हो गई थी somebody told me तो इसका passive voice क्या होगा somebody told me का यह subject है यह यह आपका यह आपका verb है यह आपका object है तो somebody told me का हो जाएगा I was told by somebody somebody told me का हो जाएगा I was told by somebody अब देखिए I was told by somebody इसमें केवल एकी sentence में दिया है I was told by somebody तो आपका ये sentence जो होगा, ये सही होगा, ठीक है, आपको ज़्यादा इसमें, इसमें simple से rules रहते हैं, और simple logic आपको apply करना होता है, और इस तरह के sentences में 100% accuracy के साथ इस तरह के sentences को आप कर सकते हैं, ठीक है, I was told by somebody एकी sentence में दिया है, तो इसलिए फस जो B sentence है, वो इसमें सही होगा अब देखिए, ये narration का question है, narration के question में देखिए, ये WH word दिया है, तो WH से ही start होगा, चुकि ये past में है, यहाँ पर ये जो verb है, इसको हम बोलते है reporting verb, ये past में है, रोहन sad, रोहन says नहीं है, ये रोहन sad है, यानि past tense है ये, तो ये वाला जो part है, इस part को आपको past tense में change करना ठीक है, अगर आपको rules इसके पता है, simple से rules, तो next month को हम क्या कर देते हैं, following month कर देते हैं, next month को हम following month कर देते हैं, और following month इसमें केबल 2 में दिया है, यानि ये 2 आप ले तुरंट eliminate कर दिये, अब आपका जो answer होगा, या तो ये होगा, या ये होगा, क्योंकि following month केबल इसमें दिया है, अब यहाँ पर देख लिए, यहाँ पर, यहाँ पर actually वो आश्यर कर रहा है, के रोहन सेड, where shall I be this time next month, अगले महीने मैं इस time पर कहां पर होँगा, वो आश्यर कर रहा है, ठीक है, उसको आश्यर हो रहा है, तो इसलिए wondered कहना सही होगा, ठीक है, और shall का past क्या होग शेल का past होता है, शुड, लेकिन शुड आप लगाएंगे, तो उसका sense नहीं निकलेगा, इसलिए उसका equivalent आप लगा सकते हैं, ठीक है, तो उसका equivalent वोड आप लगाएंगे, तो इसका सही sense निकलेगा, रोहन बंडर्ड, where he would be that time, the following month, इसमें देखिए, रोहन contemplate where shall, शेल का इ पास्चर करना होता है, तो शेल की वज़े से भी ये sentence गलत हो जाएगा, तो शेल का या तो should होगा, या would होगा, शेल का past या तो should होगा, या would होगा, लेकिन should से sense create नहीं होगा, इसलिए हम इसके जगा बोड लगाएंगे, तो इसमें लगा है would, तो would यहां पर कहना सही होगा wonder'd भी इसमें लगा है where का where ही रहेगा ठीक है डबलू एच वाले sentences में हम कभी भी डबलू एच वर्ड के साथ that नहीं लगाते इसमें जैसे that भी लगा हुआ है तो that इसमें extra है डबलू एच वर्ड और that साथ में नहीं आते क्योंकि ये डबलू एच वर्ड भी ये conjunction की तरह काम कर रहा है और that भी ये conjunction की तरह काम कर रहा है तो double double word नहीं आते हैं ये इस तरह का question आप से spotting रूजा जा सकता है तो इसको आप ध्यान रखिए कि that और डबलू एच वर्ड ये साथ में नहीं आएंगे ठीक है तो इसमें answer होगा आपका D ये close test है इसको हम पढ़ते हैं the modes of actions are in science and religion कभी भी close test को शुरुआत में ही solve नहीं करना चाहिए उसको आप पूरा पढ़िए पूरा आप नहीं पढ़ सकते हैं तो कम से कम उसको आप और उस close test का एक fair idea आपको होना चाहिए किस बारे में इसमें बात हो रही है और close test का टून क्या है positive टून है या negative टून है ठीक है the modes of actions are in science and religion science relies देखे यहाँ पर हम क्या बोलना है science relies on experiment whereas religion is based on experience मतलब science जो है वो experiment पर based होता है ये बल्कुल सही है कि science में हम experiment करते है और religion किस पर based होता है religion experience पर based होता है मतलब दौनों का जो basis है जो fundamental है वो अलग-अलग है इसलिए पहले sentence में हम similar नहीं लगा सकते पहले में हम लगाएंगे different क्योंकि दूसरे sentence से हमें पता पढ़ गया कि ये दौनों चीज़े साइस और लीजन सेम नहीं हो सकती तो इसलिए यहां पर हम लगाएंगे different the modes of actions are different in science and religion science relies on experiment whereas religion is based on experience ticket any religious abyss में क्या आएगा any religious एक्तीस एक्तीस घृचे वीयर एक्तीविटी तो हम बाती नहीं कर रहे activity की बात नहीं कर रहे हम थोट इसमें सही होगा any religious thought whether it is Christ और Raham Krishna कोई भी religious thought हो चाहे वो Jesus Christ का थोट हो, या राम krashnan परामानास का थोट हो, कोई भी religious जो थोट है वो personal है, और ये बात सही भी है कि जो religious जो thinking होती है वो लोगों की एक subjective और personal thinking होती है कोई किसी विक्ती को मानता है तो यह पूरी तरीके से एक personal और subjective matter है Whether it is Christ और रामकर्ष्ण is personal and अब यहाँ पर personal का equivalent word आपको चाहिए चुकि personal जो word है यह end से जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर आपको personal का equivalent word आपको यहाँ पर चाहिए और personal का equivalent जो word है वो है subjective ठीक है? तो it is Christ और रामकर्ष्ण is personal and subjective आगे जैकते theory has to be corroborated corroborated का meaning आपको पता होना चाहिए theory को आपको substantiate करना पड़ेगा मतला उसका प्रमाण आपको देना पड़ेगा उसका evidence आपको देना पड़ेगा कोई भी theory है उसको आपको justify करने के लिए उसका एक प्रमाण आपको देना पड़ेगा theory has to be corroborated by proof ठीक है? अब proof क्या एक noun है? यानि यहाँ पर आपको एक adjective चाहिए ठीक है? तो theory को किस चीज से corroborate कर सकते हैं? आप tangible proof से एक ऐसा proof जो सामने आपको दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर जो word आएगा वो आएगा tangible proof theory has to be corroborated by tangible proof providing material comforts ठीक है? दा frontier of science do not end in knowledge but are मतलब जो science के जो सीमाएं हैं science की बिज्ञान की जो सीमाएं हैं वो knowledge पर जाके खतम नहीं हो जाती but are to the formation of appliances for actual use science का केबल यह मतलब नहीं है कि हमारे पास knowledge हो और हम knowledge को gather करें science का यह मतलब है कि हम उस knowledge को humankind के लिए mankind के लिए actual use में लेके आएं तो the frontier of science do not end in knowledge but are to के साथ अब देखिए यहाँ पर दो logic आप लगा सकते हैं एक तो यह लगा सकते हैं तो के साथ कौन सा word जाएगा तो यहाँ पर हम क्या बोल ले हैं यहाँ पर हम बोल ले हैं कि end और यहाँ पर हम बोल ले हैं but मतलब एक तरफ हम बोल ले हैं कि end हो जाती है दूसी तरफ हम बोल रहे हैं कि ऐसा नहीं होता यानि end का opposite यहाँ पर चाहिए एक तरह हम बोलें को चीज़ खतम हो जाती है दूसरी चरब हम इसका अपॉजिट बोलेंगे यहां पर जो वर्ड आएगा वो आएगा आपका एक्स्टेंडेड क्योंकि एंड का उल्टा है एक्स्टेंडेड एंड का उल्टा हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि यहां पर बट लगा हुआ है तो इस तरीके से मैंने यह सैट नंबर 12 है और यह रियल पेपर है एससी सीजियल का 2017 का यह नो आठ 2017 को यह पेपर हुआ था आफ्टनू शिफ्ट में और सीजियल 2018 के स्टुडेंट इस पेपर से बहुत को सीख सकते हैं से तरीके का पेपर आपको देखने को मिलेगा और थोड़ा वो चेंज अगर आता है तो उसको आप मैने तो इस वीडियो क्लास में इतना ही अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में थैंक यू